दोस्तों अनुपमा इंडस्ट्री के सबसे सफल टीवी शोज में से एक रहा है और इसी के जरी आज दर्शकों के बीच घरिलो नाम बनने वाले अभिनेतरी है अनगा भोसले जो के सशोप में अनुपमा के छोटे बेटी की प्रेमिका नंदनी की भूमिका निभाते हुए अंदाज दर्शकों को हमेशा ही इनकी और आकरशित कर जाता है जिसकी वज़े से आज ये इंडस्ट्री का जानमाना नाम है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं घर घर में मशूर होने वाली अनगा भोसले पॉपलर के साथ साथ काफी अमीर भी है जो कि आज अपने पैसों से रूबरू कराने वाले है तो चल ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और रूबरू होते हैं इनकी आलशान संदगी से पर उससे पहले आप इनके लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले अंखा भोसले टीव इंडस्ट्री की पॉपलर अभिनेत्रियों में से एक है जिन हो जैसे इनका अंधेरी में कालशान घर है जो देखने में बेहत ही शौंदार है जिसे इन्होंने काफे सिंपल और क्लासिक बनाने की कोशिश की है और यही वज़या है कि इनके घर में आपको ज़्यादा चमक दमक और रंग बिरंगा एफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा बल इनके घर में लाइटिंग से लेकर फ्लोरिंग भी इन्होंने काफे कमाल की रखी है इसके इलावा इनके घर में माजूद पेंटिंग्स जूमर और डेकोरेटिव पीसिज इनके घर को काफे ज़्यादा ट्राक्टिव बनाते हैं जैसा कि आप इन तस्वीरों में साब देख रहे हैं घर के साथ ही आपको बता दे काफी लग्जीरियस लाइफस्टाइल भी जीती है शुरू करें इनके ड्रेसेस से तो या भी ने त्री ट्रडिशनल से लेकर वेस्टन सभी तरह के ड्रेसेस करी करती है जहें के वाड्रो में आपको जारा और फैंडी जैसे ब् होन जाती है वहीं कपड़ों के अलावा इनके लुक को और जादा हैंस बनाने के लिए यह अपने मेकप पर भी काफी पैसा खर्च करती है जिसमें आपको हुड़ा ब्यूटी और मैक जैसे एक्सपेंसिव ब्रैंड्स ही देखने को मिलेंगे मेकप के साथ ही इन्हें हैंड हैंड्स हैंड्स बैक अभी काफी शौक है तभी तो इनके पास 30,000 के क्रिस्चन लुबटीन जैसे ब्रैंड के हांड्स ब्रैंड को और डियो्ड जैसे हैंड क्लच का आज बडा कलेक्शन है अब अंच में बात करते हैं इनकी कार कलेक्शन prediction के बारे में तो आपको बता दे इनके पास तेरा लाग के टाटा हैरियर और किया स्टोनेट जैसे एक्स्पेंसिव कार्श शामिल हैं। तो दोस्तों का भोसले की आलिशान जिन्दगी के बारे में चान कर आप क्या कहना चाहेंगे। आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रू बताएं। साथ ही टीव इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।